Welcome back my dear friends. दोस्तों, आज एक बार फिर से मैं आप सबके सामने एक वीडियो लेकर आया हूं और आज मैंने कुछ सीखा और मुझे पूरी उम्मीद है कि जनरल नॉलेज से रिलेटेड इन क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद, देखने के बाद आपको भी अपने कई क्वेश्चंस का आंसर आसानी से मिल जाएगा। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है interesting facts to improve GK. हम जनरल नॉलेज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, उन्हीं के बारे में इस वीडियो में देखेंगे। चलिए, सबसे कॉमन फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, why onions make us cry. आप सब ने देखा होगा जब भी हम लोग ओनियन कट करते हैं, प्याज कट करते हैं, तो what happens with that time, what happens, क्यों हमारी आंखों से टीयर कम आउट होने लगते हैं, बाहर आने लगते हैं? What is the reason behind it? हम सबके मन में ये प्रश्न उठता है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस प्रश्न का आंसर दे देना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर किसी को पता है तो कमेंट करके बताए। तो प्रश्न आप समझ गए होंगे, why onions make us cry, ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। तो रीजन क्या है सुन लीजिए। व्हेन वी स्लाइस ओनियन, जब हम कट करते हैं ओनियन को, the onion cells release sulphur into the air. जैसे जैसे आप स्लाइस कट करते हो, you are cutting the slices of onion, तो एक एलिमेंट है sulphur, it releases into the air, air में रिलीज होता है। And this sulphur reacts with eyes, हमारी आंखों से रिएक्ट करता है ये sulphur, and form small amount of sulphuric acid, और बहुत थोड़ी मात्रा में सल्फ्यूरिक एसिड बना लेता है ये सल्फर हमारे आंख से रिएक्ट करके, leads to burning and tears. तो उससे हमारे आंखों में जलन होने लगती है हल्की हल्की, और आंखों से पानी आने लगता है, टीयर आने लगता है, आंसू। ओके, तो आप समझ गए होंगे कि when we slice onion, the onion cells release sulphur into the air and this sulphur reacts with the eyes and form small amount of sulphuric acid, leads to burning and tears. तो समझ गए, ये सल्फर के कारण सब परेशानी हो रही है। तो आप इस आंसर को जानने के बाद आपको समझ में आ गया होगा आज कि आखिर क्या रीज़न है इसके पीछे। अब कोई भी आपसे पूछेगा तो you are now able to give the answer. अगर आपको अच्छा लगा आंसर तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does the milk taste sweet whereas curd taste sour. आप सबने देखा होगा जो मिल्क है उसको पीने में हम लोगों को बहुत परेशानी नहीं होती है, उसका टेस्ट भी स्वीट ही है, ठीक है। लेकिन जो कर्ड है, कर्ड यानी दही, उसका टेस्ट जो है सावर होता है। क्यों होता है, what is the reason behind it? तो अब ये प्रश्न आपसे है, आप कमेंट में आंसर लिख दीजिए तो मैं समझ जाऊंगा कि आपको इसका आंसर पहले से पता है, क्योंकि ये कोई बड़े क्लास की चीज़ नहीं है, आपके फाइव टू एट के science से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन हम सबको इसका आंसर पता होना चाहिए। चलिए बहुत अच्छे, आप लोग कमेंट करते रहें, मैं आंसर बता दे रहा हूँ। देखिए, milk have a sugar named lactose. Milk में वास्तव में एक शुगर वाला मटेरियल होता है जिसे हम लैक्टोज कहते हैं। Because of it milk taste sweet, इसी के कारण जो मिल्क है उसका टेस्ट कुछ मीठा रहता है। But when it converted into curd, जब यह मिल्क कर्ड में बदल जाता है तो क्या होता है भाई, जब दूध दही में बदलता है, एक लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया होता है, ठीक है, कर्ड में, that convert lactose to lactic acid. वो क्या करता है, जो है लैक्टिक, इसको लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है, और इसी वजह से because of this acid it taste. आपको पता है एसिड का टेस्ट खट्टा होता है, तो जब ये लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया है जो, ये हमारे लैक्टोज को जो है लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है, रिएक्ट करके, रिएक्शन करके। तो जब लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर दिया तो अब इसमें एसिड आ गया, और इस एसिड के कारण ही दही का टेस्ट क्या हो जाता है, कर्ड का सावर हो जाता है, शोर, ठीक है, शोर मीन्स खट्टा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Next question, which animal has no brain and no heart. कौन सा एनिमल है जिसके पास ना तो ब्रेन है ना ही हार्ट है? तो इसका आंसर दें जिसको पता है जल्दी से। ऐसा कौन एनिमल है जिसके पास ना ब्रेन है ना ही हार्ट? तो आंसर देने भी लगे, बहुत अच्छे, कई लोगों को पता है ऐसा लग रहा। देखिए ये है जेलीफिश, ठीक है। जो जेलीफिश होती हैं उनका ना ब्रेन होता है ना ही हार्ट होता है, but they are living things. और आपको पता है कई jellyfish, some jellyfish are immortal, कुछ जेलीफिश तो अमर हैं, मतलब बहुत लंबे समय तक वो जीवित रहते हैं अगर उनको नुकसान ना पहुंचाया जाए तो। तो जो जेलीफिश है उसके पास ना तो ब्रेन है ना ही हार्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which animal has three hearts? ये तो सबको पता होगा कि कौन सा एनिमल है जिसके पास थ्री हार्ट है, तीन दिल हैं। Can you tell me the name of the animal? जी यस, बिल्कुल सही, कई लोग आंसर दे रहे हैं बहुत तेज़ी से। ये और कोई नहीं, हम लोग जिसको जानते हैं अच्छे से, इट इज ऑक्टोपस। ऑक्टोपस के पास थ्री हार्ट्स होते हैं, तीन दिल होता है। ठीक है, तो ये आपको जानना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which part of human eye can be transplanted? देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ह्यूमन बॉडी के कई पार्ट्स को ट्रांसप्लांट किया जाता है। जैसे कई लोग होते हैं जिनकी डेथ होने जा, मतलब कई लोग पहले से एक एग्रीमेंट बना देते हैं कि भाई अगर मेरी डेथ होगी तो मेरे बॉडी के जो आर्गन्स हैं वो जिस ज़रूरतमंद होगा कोई उसको आप लोग ट्रांसप्लांट कर दीजिएगा। There are so many good people who donate their organs to the needy people. तो आँख के लिए भी कुछ रिस्ट्रिक्शन है, आँख के सारे पार्ट तो डोनेट किए नहीं जा सकते। तो अगर कोई आदमी मर गया है, डेथ हो गई है उसकी, तो उसकी आई का कौन सा पार्ट जो है ट्रांसप्लांट किया जा सकता है, ये क्वेश्चन है आपसे। तो ज़रा मुझे आंसर दीजिए। देखिए आंसर भी देने लगे कई लोग, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही आप जा रहे हैं। ये कुछ और नहीं बल्कि आपकी आँख का कॉर्निया वाला पार्ट है। ये देख रहे हैं, ये बड़ा वाला हिस्सा आप सब अपने पेरेंट्स के आंखों में देख सकते हैं, दोस्तों के साथ एक दूसरे की आंखों में देख सकते हैं। तो ये जो बीच का पार्ट है, इस पार्ट के ऊपर एक देखिए ये ट्रांसपेरेंट लेयर होती है, देख रहे हैं, ये जो डार्क ब्लू है ये तो ये वाला पार्ट है क्योंकि इसको आइरिस कहते हैं। ये अलग-अलग कलर की होती है, किसी का ब्राउन, किसी का ब्लू, किसी का ब्लैक, लेकिन उसके ऊपर एक ट्रांसपेरेंट लेयर होती है जिसको कहते हैं कॉर्निया। ये जो कॉर्निया है केवल इसी पार्ट को ट्रांसप्लांट किया जा सकता है, किसी एक डेड पर्सन की आंखों से हटाकर किसी लिविंग पर्सन के आंखों पर। आपको पता है other part of eye can't be transplanted. क्यों? आँख के दूसरे पार्ट क्यों नहीं ट्रांसप्लांट किए जा सकते? Since their part directly connected to the brain. बाकी सारे के सारे पार्ट्स का कनेक्शन डायरेक्टली ब्रेन से होता है, इस कॉर्निया को छोड़कर।
और दूसरी चीज़, इस कार्निया में किसी भी तरह की ब्लड सप्लाई नहीं होती है, ठीक है ना। तो अगर किसी की डेथ हो भी गई तो उसके चार पाँच घंटे तक भी कॉर्निया गुड कंडीशन में होती है, उसको ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। बाकी पार्ट में तो जब ब्लड ही नहीं पहुंचेगा भाई तो वो, अ, उतने अच्छे से एक्टिव ही नहीं रहेंगे आँख के बाकी पार्ट्स, लेकिन कार्निया में तो ब्लड सप्लाई होती नहीं है। तो इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि कार्निया हम ह्यूमन आई का वह पार्ट है जिसे ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, which animal can sleep for three years. वह कौन सा एनिमल है जो तीन साल तक के लिए सो सकता है चाहे तो? बिल्कुल दोस्तों बताइए, ऐसा कौन सा एनिमल है जो तीन साल तक चाहे तो लगातार स्लीप कर सकता है? और इसका आंसर जब मैंने देखा तो मैं सरप्राइज हुआ, क्योंकि ये तो हमारे आसपास का ही एनिमल है। जी हाँ, ये है स्नेल। स्नेल एक ऐसा एनिमल है जो तीन साल के लिए लगातार सो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, why does cyanide cause instant death. जो साइनाइड है, जो एक पॉइजन है साइनाइड, आप सबने नाम सुना होगा, तो ये बाकी पॉइजन की तुलना में ये साइनाइड ऐसा क्या बात है इसमें, क्यों इसकी वजह से लोगों की तुरंत डेथ हो जाती है, इसके पीछे क्या रीज़न है? तो इसके पीछे रीज़न क्या है, इसको समझने के लिए एक छोटी सी बात आपको समझाता हूँ। जानते हैं, अगर ये साइनाइड लिक्विड फॉर्म में है और बॉडी के कांटेक्ट में आ गया तो हमारी स्किन इसको एब्जॉर्ब कर सकती है, ठीक। एंड जो साइनाइड आयंस होते हैं ये क्या करते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन में इंटरफेयर करते हैं। अगर किसी तरह से स्किन के कांटेक्ट में आ गया, इसको किसी ने ड्रिंक कर लिया या जो भी किसी भी तरह अगर ये बॉडी के कांटेक्ट में आ गया तो ये क्या करेगा, हमारे सेलुलर रेस्पिरेशन को ही इन्फेक्ट करने लगेगा, इन्फेक्ट करने लगेगा और अफेक्ट करने लगेगा। और इसका नतीजा क्या होगा कि cyanide ion interfere with cellular respiration resulting in the body's tissues, समझ रहे हैं, being unable to use oxygen. जो हमारे बॉडी के अंदर जो टिश्यूज हैं वो मतलब ऑक्सीजन ही नहीं एक्सेप्ट कर पाएंगे, तो जब सेल्स ही ऑक्सीजन नहीं एक्सेप्ट कर पाएंगे, टिश्यूज ही ऑक्सीजन नहीं एक्सेप्ट कर पाएंगे, अरे एक्सेप्ट कर पाएंगे, तो फिर वो काम कैसे करेंगे? और जब काम करना बंद कर देंगे हमारे सेल्स और टिश्यूज, तो फिर भाई हमारे आर्गन्स काम करना बंद कर दिए, आर्गन काम करना बंद कर दिया तो व्यक्ति की डेथ हो जाएगी। तो अब समझ गए होंगे आप कि जो ये साइनाइड आयंस हैं ये बहुत तेज़ी से सेलुलर रेस्पिरेशन को अफेक्ट करते हैं, जिसकी वजह से हमारे टिश्यूज ऑक्सीजन जो है यूज करने में अनेबल फील करते हैं, प्रॉब्लम फील करते हैं, जिसकी वजह से लोगों की साइनाइड से डेथ हो जाती है। Next question, which male animal gives birth? देखिए बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली हम सब जानते हैं कि जो बर्थ यानी जन्म देने का नेचर ने जो गुण प्रॉपर्टी नेचर ने दिया है वो लेडीज को, फीमेल को दिया है। We know it that nature gives us a good thing that females can give birth. हम ये जानते थे कि जो महिलाएं होती हैं, फीमेल्स होती हैं, वो बच्चों को जन्म दे सकती हैं, लेकिन एक एनिमल ऐसा भी है जो मेल है लेकिन इसके बाद भी वो बच्चों को जन्म देता है। वो कौन सा एनिमल है, ज़रा सोच के बताइए मुझे। ठीक है, आंसर भी कई लोग दे रहे हैं, देखिए इसको पहचानिए ये कौन सा एनिमल। ये सी हॉर्स है, देख रहे हैं, सी हॉर्स। सी हॉर्स एक ऐसा एनिमल है जो मेल एनिमल है, वो प्रेग्नेंट होता है और बच्चों को जन्म देता है। तो है ना गजब की बात, ये मुझे भी नहीं पता था, मैंने भी जब जाना तो मुझे लगा कि सबको बताना चाहिए, इसीलिए मैंने इनसे रिलेटेड वीडियो बनाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is cosmology? Cosmology क्या होता है? तो देखिए ये एक ना एक ब्रांच है, स्टडी की ब्रांच, पढ़ाई का एक ब्रांच है। किस तरह की स्टडी होती है इसमें, देखिए मैं बता देता हूँ। Cosmology is defined as the study of the entire universe, पूरे यूनिवर्स की स्टडी इसके अंतर्गत की जाती है, साथ ही साथ including origin, evolution and destiny. मतलब जो हमारा ब्रह्मांड है उसकी उत्पत्ति, उसका विकास कैसे हुआ, उसकी नियति क्या है, all these things have been studied under the cosmology section. Cosmology में हम लोग इन सारे चीज़ों के बारे में स्टडी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which animals heart is located in head? लो अब ये गजब का क्वेश्चन आ गया कि ऐसा कौन सा एनिमल है जिसका हार्ट हेड में लोकेटेड है, सिर में लोकेटेड है, सिर में रहता है उसका हार्ट। ऐसा कौन सा है भाई एनिमल बताइए।
सोचिए जरा। ठीक है, देखिए इसका आंसर तो ये है श्रिम्प्स। जो ये श्रिम्प है ये एक इस तरह का एनिमल है, बिल्कुल प्रॉन जैसा देखिए देखने में लग रहा है, ठीक है, लेकिन it is a small shellfish with long legs and a long body. It does not have backbone and skeleton. इन सब के बॉडी में ना बैकबोन होता है ना ही स्केल्टन होता है। इसको कहते हैं shrimp, S H R I M P, shrimp, ठीक है। ये एक ऐसा एनिमल है जिसका हार्ट इसके हेड में लोकेटेड होता है। नेक्स्ट, अब दोस्तों मुझे लगता है जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए आपके बहुत काम आएगा, आपका नॉलेज बढ़ा होगा। अगर वीडियो पसंद आया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना करना भूलें ताकि आपको और भी ऐसे वीडियो मिलते रहें। Thank you. दोस्तों इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ ताकि किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए कि हमने कहा कि जो एनिमल है वो थ्री इयर्स तक स्लिप कर सकता है, लेकिन वो कंडीशंस क्या होंगी। तो आपको पता है जो स्नेल है, snail need moisture to survive. उसे सर्वाइव करने के लिए मॉइस्चर वाला, नमी वाला मौसम चाहिए। तो if the weather is not cooperating, अगर वेदर ऐसा है, मौसम ऐसा है कि उसे मॉइस्चर वाला मौसम नहीं मिल पा रहा है, they can actually sleep up to three years. ऐसे केस में वो थ्री इयर्स तक सो सकते हैं। इनके अंदर ये एक स्पेशल गुण है, स्पेशल प्रॉपर्टी है। ड्यूरिंग दिस टाइम क्या करते हैं ये, जब सो जाते हैं, the snail will secrete mucus over their bodies to protect themselves from the dry and hot weather. Dry और हॉट वेदर से अपने आप को बचाने के लिए ये अपने बॉडी के ऊपर एक म्यूकस सीक्रेट करते हैं जिससे इनकी बॉडी सेफ रहती है, और इस दौरान ये थ्री इयर्स तक चाहें तो स्लीप कर सकते हैं। ठीक है, इट इज़ द कंडीशन। तो ये बताना बहुत ज़रूरी था, नहीं तो फिर कमेंट में तमाम क्वेश्चंस बन सकते थे कि कैसे क्या। तो ठीक है, थैंक यू।